कुल दॉस्तों आज हम दो जाने कि प्रवार इस से जी इसी में निकालेंगे इसके बारत जाने कि वीडियो के व्यक्रीट का विडियों बने देगेटां आए जानते हैं तब आमको समाझना आए तो आए लेखते हैं इसे क्या तो आए यह वास में आए पास में आ एक या कि सेंपल वेट सबसे पहले आपको फोल का जिस भी कॉल का सेंपल लेना है तो देखिएगा आप लोग का सेंपल जो है 0.9 ग्राम आप मैक्सिमम 0.95 तक ले सकते हैं लेकिन 0.95 से कम होना चाहिए उससे ज्यादा नहीं लेना है 0.95 ग्राम से तक मैक्सिमम लिमिट है तो आप जितना भी सेंपल लेट लिजिए उसको एक कोपी मिनोट कर लिजिए ठीक है तो उसके बाद जो है क्या करेंगे हम ऐसा इसमें अभी हम लोग दालेगे कि कैसे क्या करना है तो इसमें डाल करके इसको शेट करेंगे की कैसे क्या करना है ठीक है जब़ दोस्तों अभी हम लोग जानेंगे इसको प्रेसर आई यूच सबसे पहले यह हम आपको पदा देते हैं कुछ धेसा। यहां मारा separate तक सबसे पहले जूजए है जिसके अंदर मेंको को आपको फिटे करें अदर में दिख रहर हैं। तक बने रहेंग alegis च कईसे करना मैं इप यह कशियों है यह कि अभी अगलब देख सकते हैं कि हम प्रेशर कैसे टेबलेट्ट वनाया है आप देख सकते हैं आपको ऐसा टेबलेट्ट पनाना बिखा अब इसके नीचे और इसको टाइट कर देते हैं इसको टाइट कर को गया आप अब इसको परने से पहले क्या करेंगे हम लिए यह गेर है किसो बॉला पाघ्रिस उसका पाइब किस्के प्राइब है ले मंज़िए अदर सब चलागिा इंपल और इसको सेट करेंग यहbenचाशीन है इस्ने टेबलेटि मेरा हो जाएगा कि टॉथ मेरा टेबलेर रिड़ी हो गया है अभी जो है जो भी ऊपर जो डर्श पारिकल होता है तो क्या होता है तो जो प्रेश करते हैं तो इसको सेट करूंगा अछा प्रेसर करेंगा इसको खुब टाइट कर लेंगे प्रेसर बनागे इसम टाइट मेरा टबलेट हो जाएगा जितना टबलेट अच्छा से दबेगा उतना मेरा अच्छा होगा तो अभी मैं इसको रिलीज करूंगा अब इसको मैं निकालूंगा अब देखिए यहां पर बेटियो थोड़ा लंबा है धियान से दिखिए अब मैं इसको खोल दूँगा जो नीचे का परसल था इसको मैं खोल के हटा दूँगा अब मुझे इसको पुर्षेवल में लेना है ठीक है हमाने दकर नीचे कुछ भी नहीं गीरा है इस Rumnate बना है इसमें आप देख सकते हैं इसके नीचे सदिख रहा होगा देखाई यह एक यह आपका एपक्रोंघ चैब इसको यहां पर दिखाए ज़रा कुर्सेबल यहां पर मैंने कुर्सेबल लिया है जो भी कुर्सेबल वेट है उसको हम नोट कर देंगे लिए ठीक है तो अभी मैं नोट कर लेता हूं तो मैंने अभी इसको टेर कर दिया है जीरो कर दिया है क्योंकि मुझ को इसमें सेंबल लेना है तो इसी को क्या करेंगा हम इस सेंबल को इसके अंदर हम फीट करेंगे अभी जैसा कि उसमें फीट किया था इसमें आ जाए मेरा ठीक है तो मैं अभी इसको मैं फीट किया ओपर म तो आप देख सकते हैं यहां पर मैं दिखाओंगा सेंपल आपको यह देखिए करके अब मैं इसको सेंपल को वेड़ कर लूँगा इस सेंपल ले लूँगा कि मेरा एक्ट्व ya कितना देखिए 0.9 वह इस वक्ति अब पर इस तरह सेंपल लेंगे दिवोस्तों यहां पर हम देखिए辛苦 करेंगी इसको हम कैसे سट करेंगे यह जानेगे मेरा काद कीOb अब आएंगे हम लोग के बारे में और उसमें तो पूरा आप नहीं समाज पाईएका इधर दिखाई है कर दो यह पर अफ्ट सकते हैं, हर इसका दोनों और मैंने और यह कुझे Просто करे कर Χाए और इसका यह इसका यह है जिले लूड़ी यहां पर मैंने थैर्ड राक यह यह पास से धी maior और तेस्टिंग घ्लिए अर तर् निक्रोम वाय रहा है आपको मैं दिखाता हूं कि थेरेट का वेट कितना है तो थेरेट को एक आप ले सकते हैं 0.05 और 5 से ले करके 0.06 ग्राम तक आप ले सकते हैं ठीक है जो कि आच्छा से जालना चाहिए तो मैंने इसको कोई वह नहीं है आप इसको नोट भी कर सकते हैं तो इसको नोट किजिए दिख है ओंग तो मधियर हमने लिए काटके इसको 5 सेंटिमेटर लिया है पाँ से संटिमेटर ले सकते हैं 8 सेंटिमेटर लिजें कोई दिखत नहीं है बस उसको यूज में हमको बाहनना आई और उसको लेना ही यहां पर मैंने उसका भी बैट लिए देखिए यहां पर 0.096 है तो थोड़ा ज्यादा है 0.07 तक आप लेजिए 0.007 आप लेकर के आप को टेस्टिंग कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है बस आपको जो है यह आपको सेट करना है आप आये जानते हैं सेट कैसे करना है इसको नाइक्रम वायर बोस्ट में इधर लिए यहां पर एसे हम डाल दिय करना है यहां पर दो खाचा है ठीक है यहां पर दिखाए जरा दिख रहा है खाचा यह देखिए खाचा है यहां पर यह दोनों में आपको बानना है ठीक है बहुत लोग क्या करते हैं नीचे बान देते हैं तो आपको इसमें बानना है और इसमें बानने कवार इसको ऐसे ल कि यहां पर यह उसकी के लिए बनाया गया है यह उसी के लिए बनाया गया है दोस्तों ठीक है और इसके बारे में आप इसके नाइक्रों वाईर बानने से पहले मैं आपको कुछ छीजे बता देता हूं जो कि बहुत जैरो रही है oh तो दोस्तो सबसे ज़्यादा दुरूर ये यूज करने के लिए आपको बेंजोई के सीट कॉटन थेरेट होना चाहिए एस पेर भाल होना चाहिए आपके पास और कनेक्टिंग वायर प्रिंटर पेपर रोल और और रिंग सेट एलमूनियम रांड डिस्क सेट और इनिशियन यहां देखिया मैंने डाटा बना के रखा है डाटा केबल सीडी बेंजोई की सीट कॉटन थेरेट एसपेर बाल कनेक्टिंग वायर प्रिंटर पेपर रोल और इंग सेट एलमूनियम रांड डिस्क और इंग्निश वायर तो यह सब चीज आपको ज़रूरी है आए जानते ह है कि बंग किलोनमेटर में अभी जी सीवी निकालने के लिए कैसे कैसे सेट करते हैं तो आप लोग इसमें यह जो एस्टेंड है इसमें डालकर आप लोग सेट कीजिएगा मैं अभी लर्निंग परफस के लिए बना रहा हूं तो इस वीडियो में अगर कुछ गलत हो तो उस ह unanim ह May I Anyways तो शाये में फंस गया है अभीषय लेंगे हावं इसको इसमें फंस आदेंगे इसको नीचे तक आगया यह तक आ इसमें हैन को आप नहीं आला है घ焦निक नधार है के इसमें पो Megね Is तो के सब्सक्राइबगाद है जो की बहुत केरफ करना पड़ता है और थो बहुत कोई भी मिश्ट्रेक उड़ाहें याद रखी कोई भी यूटूबर आपको इनहीं बताएक कि कैसे क्या होता है बोलके तो यह मैं आपको लाइफ दिखा रहा हूं इसको आप ध्यान रखिएगा तो देखिए यह देखिए कितना लोग आता है कल्दी करता है तो यह नीशी आ जाता है ठीक है यह नहीं आना चाहिए ठीक है यह देखिए नीशी आ रहा है मेरा यह हां से नीशी आ गया यह नहीं आना चाहिए तो अभी मैं फिर से इसको सेट करूंगा तो अब देख सकते हैं मैंने सेट कर दिया है दोनों यहां पर सेट हो गया है मेरा तो अब इसमें ठैरेट कैसे डालेंगे कुर्सिवल कैसे डालेंगे यह जानेंगे अभी मेरा यह सेट हो गया देखिए यहां पर मैं कर रहा हूं तो नीचे नहीं जा रहा है तो यानि मेरा य के यहां पर ऐसे करेंगे मिलें इसको सेट कहा दोस्तों कि अच्छी तरदेख करना है कि अगर कि यहां पर ऐसे करेंगे को सेवल को क्या करेंगे कि घो है अगार करेंगे करया है इसको बांध ऐसे बाग लेना है दोस्तो ब्ली बढ़ा इसको अराम से प्यार से इसके अंदर डाल देंगे अगर आपके पास कोई पतला तो उसे हमें अच्छा कि यह अंदर अच्छा से चला जाए और कोल में फस करके इसको पूरा अच्छा से इगनाइट करते हैं कि अच्छी पूरु ए गश्चर अच्छ लिए करने के बाद किसे रिंग में अची तरह से करेंगे अच्छी तरह सेट करेंगे इसको टाइट करना एब्सुंड़ और यहिसी कि अब इसमें क्या करेंगे हम सबसे पहले मेरा यह ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन का लेवल जो है प्रेसर जो है थर्टी एंपिय तो नहीं किया हूं लर्निक परबच के लिए है तो दस पर है तो मान लीजिए मेरा अभी 20 पलस मैं यहां पे ट्रेसर रूंगा यानिकी 20 kg कर ठीक है मैक्सिमीम आप ले सकते है 25 do Poll's लिए सकते हैं तो आपका एक पर कलीबेशन कर लिजिएक आपको क्या आ ded升 कीए कि आ रहा हुआ पको देखना हुआ उसके बाड़ टेस्टिंग करना है तो मैं अब ही दुए मीर्म इसको मैं इसमें सेटकर नगा इसको अच्छी तरह से मैं इसमें सेट कर दूँँगा जो कि यह औक्सिजन का लाइन है अब यहां से मैं फोलूंगा तो इसका प्रेशन दो भी 30 प्लस कोना चाहिए मूझे लेना है कि इसको अच्छे से कर लेंगे नहीं होना चाहिए कि हो देख्षिज होगा तो पिर आपका इण ने अच्छा से नहीं होगा इंग सब्सक्राइब करना है कि अब इसमें हम गैस ले रहा है तो मेरा प्रेसर अभी 10 पे देखिए यहां प्रेसर देखिए मेरा प्रेसर 10 पे था जो की जीरू नहीं है यहां तक मैं लोगा 20 20 पे चाहिए मुझे तो यहां तक 10 तक 10 40 तर जाएगा तो इसको जयान देना है इस पर यहां समय अक्सीजन कर रहा हूं इसको अक्सीजन को हम यहां पे फिल कर लेंगे जो भी मेरा प्रेसर आएगा यहां तक 20 MPa प्लस तो उसको मैं उसके बाद मैं रिलीज कर दूँगा और इसको ओपन इसको मैं यह ओपन कर दूँगा है आप लोग जान चुके होंगे कि ऑक्सीजन कैसे फिल किया है और किया है तो विद्यू में बने रहेगा तो देखिये मैं इसको इसके अंदर डालाएं इसके अंदर शब्सपे ने आपको दिखा दो इसके अंदर आपको डिस्ट्रिल वाटर है और यह दिश्टिल उसके गता tilt water आइए इसफ्म और इक रिई बनाई हुआ है इसको डालूँगा और उसके बाद ये इसको टार में इसको टार वख enterprise करोंगा ये लिर्ड मेर और इसका वह एसंगर्ड wire को कि रिभा करते हैं आणि देखी तो आप सकते हैं क हैं अब तो अब मैं क्या करूँगा इसके अंदर सबसे 119the Pen Premiere इसके अंदर मैं इस सेट करूंगा यह किसी भी आप सकते हैं कोई ज़्रूरी नहीं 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 है कोई दिगत नहीं है है ठीक है अब इसको मैं सेट कर रहा हूँ अब इसके अंदर जो है मैं इसको डालनें के बात कि इसका अ कि अगुद कर देता हूं कि इसको में इसमें भशा लोगा यहां देख सकने हैं है कि यह यह estuj तो जिकत हो जाएगा अब इसको सेट करनी के पाद क्या करना है इसके बात याद रहें कि यह जो लगा रहता है इसको हाँ मैंसों अधर करना है इसके अदर गाना है इसे इसीप कर देना अच्छा से त्दिश उसके बाद पीस्टेर लगाएंगे जोडसेर है अगनेटिल बोलते ऐसा इसके अंदर करेंगे चलोली इसके अंदर ठीट करेंगे और इसको यह जो पेश है इसको इसको हम लॉक कर देंगे थीक और अब मैंने इसको लॉक कर दिया अब हम आगे की पर्षेस जनते हburg हुआ है तो अब यहाँ पर हम लोग है मैंने इसको ओन कर लिया है इसको ओन कर लिया और वी क्रें से और में स्टेस्ट चल रहा है तो चल रहा है आगे करेंगे क्या करेंगे हम लोग सेंपल टेस्ट करेंगे कि सेम्पल हम जो है हम कैसे समें सेम्पल डालेंगे जो कि मैंने सेम्पल 2020 रिया था वह इसमें प्रोफ इसमें क्या करेंगे आम पर टेम्परिशर मैंने बताया था यह नखेंगे चितना हो रहा है कि नहीं जितना बढ़ेगा माले ट्वांटी ट्वाइचर हो गया यह 25 हो गया तो कितना टेंपरेचर आपका मेंटेन कर रहा है वह आपको उस पर निर्वार है तो 20 मिनिट तक इसको देखेंगे पहले हम कि कितना टेंपरेचर एक कॉंस्टेंट होना चाहिए यह है क्या करना है हमको सेंपल स्टाटिंग है अभी हमको सेंपल टेस्टिंग करना है ठीक है तो सेंपल टेस्टिंग करने के लिए क्या करेंगे अभी इस मेनू में जाएंगे यह मेनू है देखिए मेनू है तो मैं मेनू पर किलिक करता हूं मेनू पर जैसे किलिक करूंगा मेर वह जाएगा, फुरा फूर दाएगा, तो इसमें आपका टोटल चीज होता है, test detail क्या करना है, mass of tablet कितना डालना है, sensitivity क्या है, benzooc acid का CV क्या है, water equivalent क्या है, time क्या है, setting क्या है, setting value print क्या है, और exit है, last में exit करेंगे, ठीक है, तो इसमें सबसे पहले हमको अभी testing क्या कर रहा है है, तो सबसे लोग देखेंगे, तो हम अभी sample test कर रहा है, water equivalent test ही नहीं कर रहा है, अगर water equivalent test करेंगे, तो water equivalent में डालेंगे, और sample test करेंगे, तो sample test में डालेंगे, तो अभी मैं गया sample test कर रहा हूं, तो sample test में इंटर करूंगा, उसके बाद नीचे mass of tablet में जाओंगा, तो mass of tablet क्या ह है कितना है मेरा सेट पॉइंट उस पे जाना है अब देखें यहां पर 0.88 है तो मेरा जो सेंपल वेट मैंने लिया था 0.9 ग्राम तो इसमें वह भाई लूपीट करूंगा जिरो 0.900 डाल दिया मैंने अभी एक और जीलो डाल देता हूं हो गया अभी यह सेट हो गया अपने आप बैक आ जाएगा उसके बाद क्या करना है आपको इसको इसको एकजिट कर लेना है थो सब्सक्राइए और हमको इवेट कर रहेंगे कि मैरा कॉंस्टेन न सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहां पर दिखेंड विडिये का आपका का औप्सन है हाँ ऑर बैक और जाएगा तो इसको इसको त्याहर कर दूगा एक और चीज ध्यान देने वाली बात है इस पर यहां पर मेंगें सुईच कर लेएं तो यहां पर आपका सोह करेंगा कौन सा टेस्टिंग हो रहा है यहां पर पता चल जाएगा इंडिकेट करेंगा कोई भी अगर समस्य यहां पर इंडिकेट करेंगे अभी 0.267 और 277 आ रहा है तो इस से ज्यादा नहीं बढ़ रहा है थोड़ा दर और वेट करेंगे और उसके बाद इसको फायर कर देंगे ठीक है तो हम यहां पर start करेंगे जैसे हैं पर फायरिंग आ जाएगा तो अभी देखिए हтор्या इतना बाइश स्टार्ट कर रहा हो इससे नहीं बढ़ रहा है ज्यादा तो अभि मैं इसको फायर का डिक कर रहा हूं मैं तो मैंने फाइरिंग कर दिया है, तो यहां पर तो के अपना कल्केलेशन होगा तो यहां पर रिजूल्ट्स करेगा, तो मैं आपको दिखाऊंगा कि कि कितना आ रहा है, कि तो कितना भेशन आंगा किसी में निकाल लिया है मतलब 3500 आया है तो मेरा टीसी बहुत अच्छा है यह लर्निंग परवस के लिए था तो टीसी वी कम से कम पांच जार प्लस होना चाहिए लेकिन नर्मली में एक लोग वाल्टे के दिस्पी मैंने निकाला है तो यह जी अपने निकालना सीख दिया अब इसको पैसे हम आउट करेंगे यहां से मस्कील को मैंने आफ कर दिये पीछे से एना आफ करने के बाद इसको क्या करेंगे हम कि इ इसको निकालेंगे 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 इसको निकालें नि करनें ना लिए इसका मेर घ्राइस है उसको हम रिलीज कर लेंगे जो आप्सीजन है इसमे तो इसको मैं रिलीज कर लेंगा कि अ जान ऐसे रिलीज कर लेंगे कोई तिससे मैं हाथ से ही कर रहें कर दाऊं उसके बाद इसको ओपेन कर लेंगे फिर से और दूसरा टेस्टिंग अपना जो करना है उस तरह स्टार्ट करेंगे तो इस वीडियो में आप लोग को गॉंपलर मिटर का जो चैसी भी होता है उसके बारे मैं आप लोग बदाया हूँ अब भू नहीं समादा किमेट कीज़ी है अब अब लोग वाटा इक्यु बीरेंब की बिरेंट का बसूसरा इंगों फिद्ले और के झाल झाल